Hello guys, welcome back to my channel. मैं Neelam Sharma, hair and makeup artist. कैसे हैं आप सब? I hope सब अच्छे होंगे। तो आज मैं वीडियो बहुत खूबसूरत एक engagement मेकअप की लेकर आई हूँ, तो आप लास्ट तक मेरे साथ ज़रूर बनी रहिएगा और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा और आपको मेकअप जो है वो बेहद पसंद आने वाला है। तो आप देख सकते हैं एक उन्हें मैंने न्यूड जो लुक दिया है उन्हें कितना खूबसूरत क्रिएट करा है और उनकी हेयर स्टाइल भी बेस्ट है। अगर आप बोलेंगे, कमेंट करेंगे तो मैं हेयर स्टाइल की वीडियो भी ज़रूर डालूँगी। तो सबसे पहले आपको जो है मेकअप का पहले जो है वो सीटीएम करना बहुत ज़रूरी होता है। अपने मेकअप को एक अच्छा लुक देने के लिए ना सीटीएम होना बहुत ज़रूरी होता है। एक स्किन को प्रिपेयर करना बहुत ज़रूरी होता है। तो आप कोई भी आपके पास क्लींजर हो तो क्लींजर आप कर लें। उसके बाद में आप टोनर ले लें। टोनर जो है मैंने मामाअर्थ का लिया है और मामाअर्थ के टोनर का स्प्रे नहीं होता है तो आप उसे कॉटन में लेके और अपने स्किन में एब्जॉर्ब करा दें और टेन टू ट्वेल्व सेकेंड छोड़ने के बाद में अच्छे से आपको करना होगा। ऐसे नहीं कि थोड़ा सा लिया सिर्फ ऐसे ही वॉश कर दिया, आपको टोनर जो वो अच्छे से स्किन में लगाना होगा। और उसके बाद में मैं कर रही हूँ मिस्ट। और गाइज़ मैं आज एक चीज़ और आपको बताने वाली हूँ कि जो आपका टोनर है और मिस्ट उसमें डिफरेंस क्या होता है। डिफरेंस ये होता है, तो जो टोनर होता है ना वो हमारे स्किन में जो ओपन पोर्स होते हैं ना उन्हें श्रिंक करता है, ठीक है। और जो मिस्ट होता है वो मिस्ट हमारे हाइड्रेट स्किन को करता है और एक मॉइस्चर लाता है। तो इसलिए हमें इनकी जो स्किन थी वो बहुत ड्राई थी, तो इसलिए मैंने इनके ऊपर जो है वो टोनर भी यूज़ करा, then मैंने मिस्ट भी यूज़ करा है क्योंकि इनकी ड्राई स्किन थी। अगर किसी की ऑयली स्किन है तो आप बिल्कुल भी मिस्ट का यूज़ ना करें, ओनली टोनर से भी काम चल जाएगा। अगर किसी की ड्राई स्किन है तो आप टोनर के साथ में मिस्ट भी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद में then मैंने एम्बुलेंस का मॉइस्चराइज़र विद प्राइमर होता है वो, और मैंने वो यूज़ करा था क्योंकि उससे जो मेकअप का लुक आता है ना वो बहुत अच्छा निकल कर आता है। तो वो थोड़ा एक्सपेंसिव है, अगर आप ले सकते तो ले भी सकते हो। उसके बाद में मैं यूज़ कर रही थी मैक की स्ट्रो क्रीम, और स्ट्रो क्रीम जो है वो हमारे जो मेकअप के बाद में जो शाइन होती है ना वो शाइन निकल के आती है और इससे भी मेकअप जो है वो बहुत अच्छा लुक क्रिएट करता है। तो यहाँ मैं आज मैक के ही प्रोडक्ट यूज़ करने वाली हूँ और अच्छे से आपको स्किन में एब्जॉर्ब करना कराना होगा। देखिएगा मैं फेश फेशियल की तरह ही उसे एब्जॉर्ब करा रही हूँ क्योंकि जब तक इस एब्जॉर्ब नहीं होगी तो आप अच्छे से मेकअप नहीं कर सकते हो, फिर वो मेकअप जो है वो ऑयली ऑयली लगेगा, इसलिए एब्जॉर्ब कराना बहुत ज़रूरी होता है। तो ये मिस क्लियर का मैं आपको आईब्रो डिफाइन करना बता रही हूँ। मैं पाउडर बेस से ही आईब्रो डिफाइन कर रही हूँ और आपको एंगल ब्रश लेना होगा और आपको एंगल ब्रश की हेल्प से जो है इनका आईब्रो डिफाइन करनी होगी और बहुत अच्छे से डिफाइन करनी होगी। मैंने आपको बताया कि नीचे से जो है वो प्रॉपर लाइन क्रिएट करनी होगी, then ऊपर से जो है आपको प्रॉपर लाइन क्रिएट नहीं करनी होती है, सिर्फ आपको इस तरह से ऊपर की साइड को हेयर में मर्ज कराना होता है ब्रश को, जिससे कि जो भी प्रोडक्ट आपके ब्रश में है वो इजीली जो है वो आपके आईब्रोज़ के हेयर जो है उनमें एबल मतलब अप्लाई हो जाए। तो अगर आप शुरू से ऊपर से भी लाइन क्रिएट करोगे तो वो अच्छी नहीं लगेगी, ऐसे रेडीमेड जैसे लगता है। देन उसके बाद में मैं यूज़ कर रही हूँ कंसीलर कंसीलर यूज़ कर रहे हैं मेकअप फॉरएवर का। और आज मैं उनका ऊपर से भी डिफ़ाइन कर रही हूँ और क्योंकि ऊपर से अगर आप डिफ़ाइन करते हो ना तो आईब्रो का जो लुक है वो बहुत खूबसूरत आता है। इनकी थोड़ी सी मुझे आईब्रो में प्रॉब्लम लग रही थी पर हमें प्रॉपर करना पड़ा वर्क जो है। आ, मुझे मतलब वो संतुष्टि नहीं हो रही थी कि उनकी आईब्रो अच्छी हैं। उनके हेयर ही ऐसे थे बनाई तो मैंने ही है पर उनके हेयर ही ऐसे थे। उसके बाद में हम कॉम्पैक्ट पाउडर से जो है वो अपने कंसीलर को लॉक करना है और लॉक करने के बाद में जो मैं आज इनकी आइज़ जो दे रही हूँ वो पिंक के साइज़ दे रही हूँ बेबी पिंक में ही, क्योंकि उनकी ड्रेस जो थी वो बेबी पिंक थी और इनका ब्राइडल भी मेरे पास ही था तो मुझे दोनों लुक जो है वो डिफरेंट देने थे। तो मैंने जिस तरह की ड्रेस थी उसी तरीका मैंने जो है उनकी आइज़ मेकअप दिया था। तो फर्स्ट हम ऊपर कीज लाइन के ऊपर जो है वो लाइट बेबी पिंक कलर जो है वो अप्लाई कर रहे हैं। गाइस जब भी आप आइज़ का मेकअप दें तो ऊपर से जहाँ आईब्रो का आर्च होता है तो वहाँ से हल्का सा आ, आ, पुल करना बहुत ज़रूरी होता है जिससे कि जो भी हमारी लाइंस पड़ जाती हैं ना तो जैसे होडर्ड आइज़ होती हैं तो उनमें एक लाइन क्रिएट होती है आपकी आइज़ मेकअप के लिए तो इसलिए आपको आर्च से जो है थोड़ा सा पुल करना ज़रूरी होता है। तो आप जब भी आइज़ मेकअप करें तो आर्च से उनका हल्का सा पुल कर लीजिएगा। और मैं एक ना तो हेलो आइज़ ही दे रही हूँ, ना मैं विंक मतलब कट क्रीज आइज़ दे रही हूँ, सिर्फ मैं ऐसे ही ग्लिटरी अप्लाई करूँगी। तो आप देख सकते हैं मैंने जो थोड़ा सा डार्कर शेड लिया था और जिस तरह हम हेलो आइज़ के लिए अप्लाई करते हैं ना, इस तरह से ही मैंने अप्लाई करा था। उसके बाद में जो लाइट कलर से जो है मैंने वो ब्लेंडिंग कर दी थी। तो आप इस तरह से अगर आइज़ मेकअप दे रहे हैं तो उसका जो लुक है ना वो बहुत खूबसूरत आता है। तो आप इस तरह से करिएगा तो बहुत अच्छा लुक आने वाला है। तो देखिएगा मैंने लाइट बेबी पिंक से जो है वो ब्लेंडिंग कर दी थी। गाइज आज बहुत ज़्यादा ना वीडियो हिल रहा है, आ, तो थोड़ा इस चीज़ को इग्नोर करिएगा और सिर्फ मेकअप पे ध्यान दीजिएगा। तो आप देख सकते हैं कि वो मैंने जो है ब्लेंडिंग बहुत अच्छे से कर दी है। तो पहले मैं इनका स्लिबरी जो है सिल्वर कलर का ग्लिटरी अप्लाई कर रही थी, पर मुझे लग रहा था कि वो शायद ज़्यादा ही आ, कम लग रहा था। तो बाद में देन मैंने ना बाद में उनका थोड़ा डार्क शेड यूज़ करा। तो आप देख सकते हैं मैंने जो इनके ऊपर जो हेलो आइज़ की तरह ना जो कंसीलर नहीं अप्लाई करा था, सिर्फ मैंने एक ग्लिटरी शेड लिया था लाइट कलर का और वो मैंने ऐसे ही अप्लाई कर दिया था। आप देख सकते हैं कि और अगर आप देन अप्लाई करना चाहते हैं तो हल्का सा ना आप वो लीजिएगा कंसीलर और ऐसे ही ब्रश की हेल्प से डैप डैप करके फिर फिंगर से डैप करके आप कोई भी प्रोडक्ट उस पर अप्लाई कर सकते हैं। तो देखिएगा मैंने यहाँ पे बहुत लाइट ही कलर था जो इनकी ड्रेस के शेड में था, तो मैंने वही अप्लाई करने के बाद में देन थोड़ा सा डार्कर शेड लिया था सिमरी का और वो भी अप्लाई कर दिया था।
तो देख सकते हैं आप वो मैंने जो पहले अप्लाई करा था वो पाउडर फॉर्म में था और जो मैं सेकंड अप्लाई कर रही हूँ वो क्रीमी फॉर्म में है। वो साइड थोड़ा फ़ोन में नहीं दिखाई दे रहा है, पर वो फ्रंट से आप देखते तो थोड़ा सा लुक जो है वो चेंज हो रहा था गाइस। तो मुझे आइज़ जो मेकअप है ना तो ज़्यादा हार्ड है ना ही ईजी है, और आप करेंगे तो गाइस वो बहुत अच्छे से हो जाएगा। तो आप मुझे कमेंट डाउन करके बताइएगा कि आपको जो आइज़ का मेकअप है वो कैसा लगा। तो इसके बाद में मैं इनका आज विंक लाइनर देने वाली हूँ। अभी तो मैंने सिर्फ ऐसे ही दिया था, ऑल ओवर मेकअप करने के बाद ही मैं उसका विंक दूंगी। तो आप देख सकते हैं कि उनके जो आइज़ मेकअप है वो कितना खूबसूरत लग रहा है, वो बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा था, मुझे तो स्पेशली बहुत अच्छा लग रहा था। आप भी कमेंट डाउन ज़रूर करिएगा कि आपको कैसा लगा। तो उसके बाद में भी मैं प्राइमर दे रही थी, जो एम्बुलेंस का जो मैंने वो लगाया था मॉइस्चराइज़र, उसके साथ में प्राइमर की ज़रूर नीड नहीं होती है, पर फिर भी मैंने इनकी थोड़ी सी ड्राइनेस था ना, तो इसलिए मैंने फिर भी प्राइमर इन्हें अप्लाई करा दिया था। और उसके बाद में मैं यहाँ पे लगा रही हूँ थ्री ज़ीरो थ्री जो है शेड है हमारा क्रायोलान का, और बहुत अच्छा शेड इसका जो इनके ज़्यादा जो है पिगमेंटेशन फेस पे नहीं थी, फिर भी मैंने इनके आइज़ के नीचे एंड then upper lips के लिप्स के आसपास ना मैं वो लगा दिया था और मैंने उसकी ब्लेंडिंग कर ली थी। और जब भी आप ब्यूटी ब्लेंडर you, use करेंगे तो उसे पानी में ना अच्छे से करके स्पंज से और उसे टॉवल से टिश्यू पेपर से उसे जितना भी एक्स्ट्रा पानी है उसका निकाल लेंगे और then उसके बाद ही आप उसे यूज़ करेंगे, वरना जो भी आप प्रोडक्ट लगा रहे हैं ना वो सारा ब्यूटी ब्लेंडर में ही आ जाएगा। उसके बाद में मैंने यहाँ यूज़ करा है क्रायोलान का, क्रायोलान का एक डार्कर शेड यूज़ करा है, उनके टोन से हल्का सा डार्क था पर वो फ़ोन में जो है वो थोड़ा लाइट लग रहा है और मैंने पूरे फेस पे अप्लाई कर दिया था। और उसके बाद मैंने मैंने ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से उसे सारा ब्लेंड कर दिया था। आपके पास अगर कोई भी जैसे कि पूरी क्रायोलान की पैलेट होती है तो उसमें डार्कर शेड बहुत सारे होते हैं, तो अगर आपके पास थ्री ज़ीरो थ्री नहीं है तो आप कोई भी डार्कर शेड अप्लाई कर सकते हैं, तो वो पिगमेंटेशन जो भी आपके फेस पे होती है ना उसे वो कवर कर लेता है। तो यहाँ देखिएगा मैंने जो है वो आ, सारा अप्लाई कर कर दिया है और इनके फेस पे ना एक अलग ही आपको लुक दिखाई दे रहा होगा, अच्छे से वो लुक दिखाई दे रहा है। और उसके बाद में जो है मैंने एक और अप्लाई करा है इनके, क्योंकि वो मैंने जो प्रोडक्ट लगाया था वो बहुत लाइट लगाया था और नीचे की साइड में, then मैंने ऊपर की साइड में इनको क्रायोलान सुप्रा में ही एफ एस ट्वेंटी टू जो है वो अप्लाई करा था, क्योंकि साथ ही साथ ना आपको नेक भी कवर करनी बहुत ज़रूरी होती है, क्योंकि नेक कवर नहीं करोगे तो फिर वो पूरा अलग लगेगा। अब मेकअप फॉर एवर का मैं आपको बता रही थी कि रिव्यू मैं दूंगी, तो उसका मैं इसे लॉन्ग लास्टिंग मेकअप रखने के लिए ये एच डी फॉर्म में था। उसके बाद में मैं फाउंडेशन यूज़ कर रही हूँ। जो इसकी क्वांटिटी आपको ज़्यादा नहीं रखनी है, आपको इसकी क्वांटिटी लो ही रखनी है, ज़्यादा नहीं रखनी है। और अच्छे से जो है उसकी ब्लेंडिंग आपको कर लेनी है। और ब्लेंडिंग करने के बाद जो आप मेकअप देख सकते हो वो बहुत खूबसूरत आने वाला है। गाइस एक चीज़ और होती है ना, बहुत से लोग ये सोचते हैं कि शायद अभी हमारा फेस जो है वो वाइटनेस लग रहा है, पर ऐसा कुछ नहीं होता है। जब भी आपका मेकअप एक घंटे बाद ना आपका मेकअप जो है वो एब्जॉर्ब होता है तो वो स्किन में मैच हो जाता है। अगर आपने प्रोडक्ट जो है वही सेम उनके स्किन टोन के अकॉर्डिंग लगाए हैं तो। तो देखिएगा उसके बाद में मैं कंसीलर कलर बार का यूज़ कर रही हूँ उनकी हाईलाइट देने के लिए। और फोरहेड को भी आपको हाईलाइट देना है और ईयर के सॉरी आइज़ के नीचे नोज़ी पे और लिप्स पे एंड चिन पे, चिक पे, सॉरी चिन पे। तो <laughs> वो आपको अच्छे से जो है वो अप्लाई करके और वहीं वहीं ब्लेंड करना है जहाँ जहाँ आपने प्रोडक्ट लगाया है। और आप देख सकते हैं आज मैंने बहुत सारे जो प्रोडक्ट हैं वो अलग अलग यूज़ करे हैं। और एक और चीज़ मैं आपको बताऊँ कि ना फेस का सीटीएम अच्छे से होना बहुत ज़रूरी होता है। अगर आप सीटीएम अच्छे नहीं करेंगे तो फेस मेकअप जो है वो अच्छा नहीं हो पाएगा। और जो भी देखिएगा इनका एक्स्ट्रा आ जाता है तो आप ईयर से जो है वहाँ से हटा सकते हैं, जो भी प्रोडक्ट से भी हो जाता है तो वो आप ईयर से हटा लीजिएगा। और उसके बाद में अच्छे से ब्लेंड करके मैं जो है नॉर्मल फिटमी के ही कॉम्पैक्ट पाउडर से जो है उनका मेकअप जो है वो लॉक कर रही हूँ। और आप देख सकते हैं कितना अच्छा लुक उसका आ रहा है। और गाइज़ मुझे कमेंट डाउन ज़रूर करिएगा कि आपको मेकअप कैसा लगा, तो मुझे भी पता चलेगा कि आपको मेकअप कैसा लगा है। और आप क्या देखना चाहते हैं वो भी मुझे कमेंट डाउन ज़रूर करिएगा। इसके बाद में मैं बेनिफिट कॉस्मेटिक का जो है वो ब्राउन्ज़र पाउडर ले रही हूँ। और ब्राउन्ज़र पाउडर से देखिएगा मैं शायद वीडियो बनानी या क्योंकि बहुत ज़्यादा रश था पार्लर में, तो शायद मैंने ना जहाँ चिन का मैंने नहीं दिखाया ब्राउन्ज़र, तो आप देख सकते हैं मैं और वीडियो में डाल दिया, तो आप वहाँ से भी चेक कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ इनको ब्लशर नहीं दिया था, सीधे मैंने जो है इनके स्किन सॉरी ड्रेस के अकॉर्डिंग ही इनको सिल्वर कलर का मैंने हाइलाइटर अप्लाई कर दिया था। थोड़े फॉर्म में दिखाई नहीं दे रहा होगा पर लास्ट में आपको ज़रूर दिखाई देगा। तो आप देख सकते हैं कि मैंने इन्हें ब्लशर नहीं अप्लाई करा है और ब्लश मैंने सिर्फ उन्हें हाइलाइटर अप्लाई करा है और उनके सेम मैंने जो ड्रेस का कलर है वो ही मैंने पिंकिश और वाइटनेस में ही जो सिल्वर कलर है उसी में मैंने अप्लाई करा है। और मैं उनको नीचे काजल भी आज देने वाली हूँ, तो काजल देने के बाद में मैं पाउडर बेस से जो है उसे भी ज़रूर लॉक करूँगी। तो आप देख सकते हैं कि मैंने पाउडर पाउडर फॉर्म से मैं किस तरह से उसे लॉक करती हूँ। तो देख सकते हैं कि मैंने आई शेडो पैलेट से एक ब्लैक कलर लिया था पाउडर फॉर्म में और उसे अच्छे से मर्ज कर दिया था। Then मैंने जो है पिंकी शेड जो ऊपर अप्लाई करा था आइज़ में वो ही मैंने अप्लाई करा है और उससे जो है जो लुक है ना वो बहुत खूबसूरत आया था। और इनके पास जब ये तैयार हो गई थी तो एक परी लाइक परी जैसा लुक इनका आ रहा था। तो बहुत खूबसूरत मेकअप लग रहा था। मैंने पूरा पिंकिश पिंकिश उनका लुक दिया था। तो अगर आप किसी भी पिंक ड्रेस पे अगर कोई मेकअप लुक दे रहे हो तो आप इस तरह से दे सकते हो। और बहुत खूबसूरत इनका आज जो मेकअप था वो बहुत खूबसूरत लग रहा था। तो अगर आपको मेकअप अच्छा लगा हो तो कमेंट डाउन ज़रूर करिएगा। और मैंने ना आपको ऑल ओवर चीज़ें सारी जो भी कुछ होता है ना मेकअप में, वो सब कुछ मैंने वीडियो में डाला है। तो आप देख सकते हैं कि जब तक पता है लिपस्टिक नहीं लगती तब तक मेकअप बहुत अधूरा अधूरा रह जाता है। तो मैं लिपस्टिक जो लगाने वाली हूँ वो न्यूडी लिपस्टिक लगाने वाली हूँ तो वो भी बहुत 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 अच्छी लगने वाली है गाइज़। उसके बाद में मैंने एक लाइट कलर लिया है जो बेबी पिंक से भी लाइट था ना, जो ऊपर मैंने कीज लाइन से ऊपर जो ब्लेंड करा था, और उससे अच्छे से मैं जो अभी डार्क पिंक है ना वो अच्छे से उसमें ब्लेंडिंग कर रही हूँ, जो वो एक खास लाइन ना लगे। और आप बाद में ना आइज़ के बैक में भी अच्छे से ब्लेंडिंग करेंगे, जहाँ पे भी आप विंक लाइनर देंगे तो वहाँ भी आप अच्छे से ब्लेंड करिएगा, तभी आप विंक लाइनर जो है वो अप्लाई करिएगा। तो देख सकते हैं आप उनका जो मेकअप है वो बहुत फ्लेलेस लग रहा है। और हल्का सा जब भी आप मेरे ब्रश को देख सकते हैं मैं किस तरह से उसे ब्लेंडिंग कर रही हूँ, तो आप इस तरीके से ही ब्लेंडिंग करें, बहुत सॉफ्ट हैंड से, और प्रोडक्ट ज़्यादा ना लें। अभी ऐसा ना हो कि आप प्रोडक्ट ज़्यादा लगा लें, वो एक साइड में ही ऐसे जैसे बोलते हैं ना धब्बे तरीके से लग जाता है, तो उस तरह से ना लगे। तो आप बहुत अच्छे से उसको जो है वो लाइट कलर लें और उसे ब्लेंडिंग अच्छे से दे दें। उसके बाद में आप विंक लाइनर जो है हमेशा आइज़ ओपन करा के ही जो हमारी एक लाइन होती है वो क्रिएट करनी चाहिए। Then उनकी आइज़ को क्लोज़ करा के तभी आपको जो है वो विंक लाइनर कंप्लीट करना चाहिए। पहले आइज़ ओपन करा के एक गाइडलाइन बना लें, उसके then उसके बाद में ही आपको जो है विंक लाइनर क्रिएट करना चाहिए। तो उनके ऊपर जो है वो विंक लाइनर बहुत खूबसूरत लग रहा था और मैंने सोचा था कि उनका जब भी ब्राइडल होगा तो मैं ब्राइडल पे जो है उनको लाइनर या काजल बिल्कुल भी अप्लाई नहीं करने वाली हूँ, वो मैं बिल्कुल डिफरेंट मेकअप देने वाली हूँ उन्हें। क्योंकि साथ ही साथ ना आपको मेकअप भी दिखाना चाहिए ना कि आप बिल्कुल अलग होना चाहिए बंदा के engagement पे जो मेकअप दिया था उसे बिल्कुल डिफरेंट होना चाहिए। तो मैं हल्का सा जो है उनका नोज़ी कंटूर कर रही हूँ और वो मैं ब्राउज़र ही यूज़ कर रही हूँ और ब्राउज़र में जो है उनको फिटमी का ही मेबलिन फिटमी का नोज़ी पे यूज़ कर रही थी। वैसे मैं जो मेरा शेड है ना बेनिफिट कॉस्मेटिक का थोड़ा सा डार्क है, तो उसे मैं थोड़ा सा नहीं नोज़ी पे अप्लाई कर रही थी क्योंकि उनका डे का फंक्शन था। तो उसके बाद में मैं ऑरीफ्लेम का जो है वो लिप बाम यूज़ कर रही हूँ। और अब आप हमेशा लिपस्टिक से पहले कोई भी ब्रांड का लिप बाम ज़रूर यूज़ करें, जिससे कि जो भी उनके लिप्स पे कोई प्रॉब्लम हो तो वो प्रॉब्लम क्रिएट ना हो और उनकी जो लिपस्टिक आप लगा रहे हो वो लॉन्ग लास्टिंग रहे। तो देखिएगा मैं उन्हें लॉन्ग एक न्यूड लिपस्टिक दे रही थी, ना कि मैं बेबी पिंक दे रही थी, क्योंकि बेबी पिंक मैंने लगा के देखा था बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था।
तो आप हमेशा जब भी लिपस्टिक कैरी करें तो आप ऊपर का ना हार्ट शेप ज़रूर बनाएँ, क्योंकि मुझे तो बहुत पसंद है हार्ट शेप में लिपस्टिक लगाना। तो देखिएगा मैंने ऊपर का जो है वो हार्ट शेप में ही मैंने लगाया है उनका और बहुत अच्छा लग रहा था। आप हमेशा जो है अगर आप चाहते हैं कि लिप कलर से पहले लिप लाइनर से जो है उनका एक क्रिएट करें तो आप उस तरह से भी कर सकते हैं। अगर आप इस तरह से लगाना चाह रहे हैं तो आप इस तरह से भी कर सकते हैं। और कभी कभी क्लाइंट का ना लिप्स हिलाने का बहुत प्रॉब्लम होता है तो कभी कभी लिपस्टिक फैल भी जाती है तो आपको डरने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। आप जो भी प्रोडक्ट उनके फेस पे यूज़ करा है ब्रश की हेल्प से जब लिपस्टिक सूख जाए तो उसके बाद में साइड से आप उसे लाइन एक क्रिएट कर सकते हैं, जिससे कि वो जो लिपस्टिक है वो वहाँ से हट जाएगी और जो शेप आप देना चाहते हैं वो शेप बन जाएगी। तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है कि लिपस्टिक आपसे फैल गई है तो आप डर जाएँ कि यार लिपस्टिक तो फैल गई, अब हम क्या करें। तो आप जो भी प्रोडक्ट आप यूज़ कर रहे हो ना, जो टोन उनके ऊपर यूज़ करा हो वही आप ब्रश की हेल्प से उसे आप डाल सकते हैं। वैसे मैंने इस चीज़ का भी शॉर्ट वीडियो डाला हुआ है, अगर आपको देखना है तो आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हो। और उनका जो मेकअप था वो बहुत अच्छा लग रहा था। आ, मैं तो अच्छा बता ही रही हूँ गाइज़, आप भी ज़रूर कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको मेकअप कैसा लगा। और उनकी जो हेयर स्टाइल है वो भी बहुत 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 खूबसूरत बनी थी, तो मैं उसकी भी वीडियो आप लोग को ज़रूर दिखाऊंगी। तो आप देख सकते हैं कि उनका जो ऑल ओवर मेकअप है वो कंप्लीट हो चुका है और मैं दोबारा से उनको हाईलाइट पॉइंट दे रही थी, मुझे थोड़ा सा कम लग रहा था। और आप लास्ट फाइनल लुक देख सकते हैं कि उनका जो गाउन था वो इस तरह का था और वो बहुत अच्छी लग रही थी। मैंने हेयर एसेसरीज़ उन्हें बहुत खूबसूरत लगाई थी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।